क्या आप जानते हैं कि काले रंग के कपड़े आपके जीवन पर नकारात्मक प्रभाव छोड़ते हैं? वैदिक ज्योतिष के अनुसार काला रंग व्यक्ति की ऊर्जा और किस्मत पर गहरा प्रभाव छोड़ता है। आइए जानते हैं कि कैसे काले रंग के कपड़े आपकी उन्नति में बाधक बन सकते हैं। अक्सर यह पाया गया है कि काले रंग के कपड़े पहनने के शौकीन व्यक्तियों की जिंदगी हमेशा उथल-पुथल भरी रहती है या उनका मन हमेशा बेचैन रहता है। तो आइए इस वीडियो में हमें यही बताने वाले हैं कि कब काला रंग कपड़ा धारण करना शुभ होता है और कब अशुभ होता है। इस वीडियो को अंत तक देखिए। इस चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। नमस्कार, मैं ज्योतिषी r h सोनी पिछले 41 वर्षों से यंत्र मंत्र तंत्र रत्न दान दक्षिणा पूजा पाठ होम हवन जप तप और रुद्राक्ष के द्वारा लोगों की समस्या का समाधान करता आ रहा हूँ। हिंदू मान्यताओं में काले रंग को नकारात्मकता का प्रतीक माना गया है। खास करके पूजा या कोई शुभ कार्य पर इस तरह के कपड़े के पहनने की मनाही होती है। क्या सचमुच काला रंग व्यक्ति के जीवन पर नकारात्मक प्रभाव छोड़ता है? अगर हाँ तो क्यों? इसके पीछे का jyotishi और वैज्ञानिक तथ्य क्या है? वैदिक ज्योतिष में प्रत्येक ग्रह विशिष्ट रंगों का प्रतिनिधित्व करते हैं और ये रंग हमारे ऊपर विशेष रूप से प्रभाव डालते हैं। उसी में काला रंग जो होता है वह राहु और शनि का प्रतिनिधित्व करता है। वैसे ज्यादातर तो शनि का प्रतिनिधित्व करता है, लेकिन काला रंग जब पहना जाता है उस समय आपके ग्रह की स्थिति कैसी है, जन्म कुंडली में अगर ग्रहों की स्थिति अनुकूल हो, ऐसे समय में जब आप काला रंग धारण करते हैं तो आपका धैर्य, आपके न्याय की क्षमता, आपके कामों में तेजी, प्रगति और जिस भी बारे में आप सोचेंगे उसमें शुभ परिणाम प्राप्त होता है। लेकिन वहीं अगर आपने काला रंग धारण किया है, राहु या शनि प्रतिकूल स्थिति में बैठे हैं, ऐसी स्थिति में आप अनुमान लगा सकते हैं, देख सकते हैं कि आपके प्रत्येक कार्य में देरी हो रही है। जो भी आप कार्य शुरू करने जा रहे हैं उसमें बाधाएं आ रही हैं। किसी भी प्रकार का काम आपने मन में सोचा है, सोचते समय तो बहुत अच्छा लग रहा था, लेकिन कार्य को जब परिणाम देने जाते हैं, कार्य के प्रारूप को खड़ा करते हैं, ऐसे समय में विघ्न बाधाएं आकर के आपको उथल-पुथल से भर देती हैं और आपका मन बेचैन हो जाता है। ऐसी परिस्थितियों में आपको ये निर्णय लेना होगा कि आपके आसपास काले रंग का वातावरण तो नहीं है, कहीं आपने काला रंग तो नहीं पहन लिया है। देखिए, मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि जितने भी कपड़े आपने अपने पहनने के लिए खरीदे हैं वो आपने खरीदे, लेकिन उसमें से भी कुछ कपड़े कभी जब आप पहनते हैं तो आप खुद को फ्रेश महसूस करते हैं, तो आप समझ सकते हैं कि उस समय प्रतिकूल परिस्थिति नहीं है।
उस रंग को लेकर के, उस कपड़े को लेकर के स्थिति आपके अनुकूल है, इसलिए आपको ऐसा लग रहा है कि ये कपड़ा पहनने से मैं फ्रेश लगूंगा और आप फ्रेश महसूस करते हुए जा रहे हैं और आपका काम बन रहा है। लेकिन वहीं विपरीत परिस्थितियों में अगर आप सोचें तो काला रंग जब आप पहन करके कहीं जाते हैं तो कभी-कभी आपका काम बनता है और कभी-कभी आपका काम बिगड़ जाता है। तो अगर आपका काम बिगड़ा है काला रंग कपड़ा पहनने से, या आपका मन मलिन हुआ है, आपके अंदर बेचैनी महसूस हो रही है, घबराहट महसूस हो रही है और आपको लग रहा है कि मैं ठीक स्थिति में नहीं हूँ, तो ये समझ लीजिए कि काला रंग उस दिन आपको सूट नहीं कर रहा है। अगर काला रंग पहनना ही है तो आप उसके लिए क्या उपाय करके काला रंग पहन सकते हैं जिससे उस काले रंग का अशुभ प्रभाव आपके जीवन पर न पड़े। अब मैं आपको बताने जा रहा हूं कि काले कपड़े पहन करके कहाँ नहीं जाना चाहिए। सबसे पहली बात है, किसी की वास्तु शांति हो रही हो, किसी ने नया घर खरीदा हो और पूजा करवा रहा हो, तो आप कोशिश करें कि वहां काला कपड़ा पहन करके न जाना पड़े। दूसरा है कि किसी भी प्रकार का मांगलिक कार्य हो रहा हो, कोई पूजा पाठ होम हवन हो रहा हो, उसमें काला कपड़ा पहन करके होम हवन पर बैठना नहीं चाहिए, पूजा नहीं करवानी चाहिए। वैवाहिक कार्यक्रम हो रहा हो, किसी का फेरा चल रहा हो या लग्न जोड़ी जा रही हो, यानी कि शादी की रस्म पूरी की जा रही हो, ऐसे समय पर भी काला कपड़ा पहन करके नहीं बैठना चाहिए। वैसे रिसेप्शन में आप कभी भी जा सकते हैं, समारोह में आप कहीं भी जा सकते हैं, लेकिन किसी भी मांगलिक कार्य में काला कपड़ा नहीं पहनना चाहिए। अपने बच्चे का ही मुंडन संस्कार हो रहा हो तो काला कपड़ा पहन करके नहीं जाना चाहिए। अगर बच्चे की डिलीवरी हो और उसके सामने पड़ना हो पहली बार कि बच्चे को गोद में लेना हो या बच्चा को आपको देखना हो, तो कोशिश ये करें कि काला कपड़ा पहन करके उसके सामने न जाएं। आपको पता है कि आपके घर में बच्चे की डिलीवरी है, ऐसे समय में कोशिश करें कि काला कपड़ा पहन करके उस बच्चे के सामने न पड़े पहली बार। इन समयों पे आपको काले कपड़े पहनने से बचना चाहिए। इसके अलावा अब आपको काला कपड़ा पहनना ही है या काला कपड़ा आपको पहनना मजबूरी है और काला कपड़ा आपका शौक है, तो ऐसे समय के लिए मैं कुछ उपाय आपको बता रहा हूँ। वो उपाय अगर आप करते रहें तो काला कपड़ा पहनने का जो बुरा असर पड़ता है, शनि और राहु के ग्रहों की स्थिति जो खराब होती है उसका बुरा असर पड़ता है, तो खत्म नहीं होगा लेकिन आपके ऊपर उसका असर नहीं पड़ेगा। असर तो रहता है, जैसे धूप है, आपने छाता लगा लिया तो धूप है, धूप खत्म नहीं होगी लेकिन आपको धूप का असर कम होगा। इस तरह से मैं आपको कुछ उपाय दे रहा हूँ। तो सबसे पहला काम आपको करना है कि जब भी आप कहीं निकल रहे हैं काला कपड़ा पहन करके, तो आपको चाहिए कि एक कटोरी में घर के ईशान्य कोण में यानी उत्तर पूर्व के कोने में कटोरी रख करके उसमें हल्दी और कुमकुम दोनों डाल करके प्रणाम करके तब आप निकलें। जो आपके कुल देवता हों, कुल देवी हों या आपके इष्ट जो हों, उनको प्रणाम करके तब आप घर से बाहर निकलें। ये दूसरा उपाय है। अगर काले कपड़े पहन करके आप निकल ही गए हैं और आपको यह एहसास हुआ कि हमें ऐसी जगह जाना पड़ेगा कि जहां हमें नहीं जाना चाहिए। ऐसे समय में अपने को बचाने के लिए किसी भी गणेश जी का मंदिर हो, शिव जी का मंदिर हो या देवी का कोई मंदिर हो, वहां जा कर के आप उनका दर्शन करके प्रार्थना करके निकलें कि मैं जो काला कपड़ा पहना हूँ इसका कोई भी नकारात्मक प्रभाव जिसके यहाँ मैं जा रहा हूँ उनके ऊपर भी न पड़े और उसका प्रायश्चित मुझे न करना पड़े। इस तरह से प्रार्थना करके फिर आप जाएं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तीसरा उपाय है कि जैसे ही आप घर से बाहर निकलें लवंग लेकर के निकलें। जब आप घर से बाहर निकल रहे हैं उसी समय लवंग अपने ऊपर से तीन बार उतार करके घर से बाहर निकलकर रास्ते पे दाहिने फेंक दीजिए और फिर चले जाइए। आपको काले रंग का जो बुरा असर पड़ता है, बुरा प्रभाव पड़ता है, वो नहीं पड़ेगा और आपकी ज़िंदगी खुशहाल रहेगी। काले कपड़े पहनने के शौकीन व्यक्तियों को चाहिए कि शनि की उपासना करें। भगवान शनि को प्रत्येक शनिवार काला तिल और तेल चढ़ाएं तथा भगवान शनि के मंत्रों का जाप करें। इनके जाप करने से, शनि भगवान की उपासना करने से, शनि भगवान का दर्शन करने से, मंदिर न हो तो पीपल पेड़ के नीचे जा करके तेल और काला तिल चढ़ा करके अपने मन की प्रार्थना करके आएँ और देखेंगे कि शनि भगवान का कोई भी बुरा प्रभाव आपकी ज़िंदगी पर नहीं पड़ेगा और आपकी ज़िंदगी खुशहाल रहेगी। मुझे उम्मीद है हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। इसके अलावा आप अपनी जन्म कुंडली का विश्लेषण करवाने के लिए या मुझसे व्यक्तिगत रूप से संपर्क करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए लिंक पर क्लिक करें। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें तथा आपका कोई विचार हो कमेंट बॉक्स में मुझे लिख करके भेज दें ताकि मैं उसका जवाब दे सकूं। नमस्कार, धन्यवाद।